हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं AkIndia YouTube channel. जी हाँ friends, railway Alp and technician CBT two हुआ कैंसिल, सीबीटी वन का रिजल्ट फिर से होगा जारी, Official Notification फ्रेंड्स आ गया है। तो फटाफट इस Official Notification को पढ़ते हैं, लेकिन Official Notification को पढ़ने से पहले उन लोगों से रिक्वेस्ट है जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे से रेड कलर के चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को लाइक करने के बाद अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। और फ्रेंड्स आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने रेलवे एएलपी और Technician के लिए किस पोस्ट के लिए फॉर्म भरा था, यानी एएलपी के लिए फॉर्म भरा था या Technician के लिए फॉर्म भरा था, तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए बिना ज्यादा समय न गवाते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि अभी तक आपने इंडिया के लार्जेस्ट एजुकेशनल ऐप Unacademy पे मुझे फॉलो नहीं किया है तो जाओ और वहां पर मुझे फॉलो करो रत्नेश्वर कुमार लिख करके, और जो लिंक है Unacademy के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, आप वहां से इसे इंस्टॉल कर सकते हो और सिंपली जो है आप गूगल प्ले स्टोर से इस ऐप को इंस्टॉल करके मुझे फॉलो कर सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको आना होगा अपने फ़ोन के कोई भी ब्राउजर में और यहाँ जो गूगल सर्च पे है फ्रेंड्स वहाँ आपको जाना होगा। गूगल सर्च पे आरआरबी रांची, कहाँ फ्रेंड्स, आरआरबी रांची के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जाना होगा फ्रेंड्स, और वहां पर जाकर के आपको ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उसे डाउनलोड करना होगा। जैसा कि फ्रेंड्स आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो आरआरबी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है रांची के लिए, यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पे आ सकते हो, ठीक है। और ये आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट है रांची के लिए। और फ्रेंड्स आपको यहाँ देखना है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो programme and update, programme and update में आपको सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स, बस इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो फ्रेंड्स आपको एक और जो है डैशबोर्ड खुल के सामने नजर आ जाएगी। और फ्रेंड्स सबसे पहले ऊपर ही आपको देखने को मिल जाएगा date of publication, description of result, और जैसे बारह ग्यारह दो हज़ार अठारह के लिए फ्रेंड्स तो आपको बस यहाँ सिंपली क्लिक करके इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है। जैसे आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करते हो उसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो ऑफिशियल अपडेट आई है आरआरबी एएलपी की ओर से, जी हाँ फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे हैं government of India ministry of railways railway recruitment board CEN zero one बटा दो हज़ार अठारह Alp and technician post representation on provisional short listed and exam date for second stage CBT, यानी कि सेकंड स्टेज सीबीटी के लिए और जो representation provisionally short listed candidate उनके लिए इस वीडियो में ये नोटिफिकेशन में मैं बताने जा रहा हूं। तो चलो फ्रेंड सबसे पहले पढ़ लेते हैं कि आखिर नोटिफिकेशन में क्या है। The result of first stage computer based test with the list of provisionally short listed candidate of appearing in second stage CBT has been published on the official website of the RRB on the two eleven दो हज़ार अठारह। In order to maintain the transparency, RRB have also provide the facility to candidate for the viewing of the question paper along with the answer key. देखो फ्रेंड्स, इन्होंने कहा है कि जो फर्स्ट स्टेट सीबीटी एग्जाम हुआ था उसका जो सभी जितना भी लोग प्रोविजनली शॉर्ट लिस्टेड हुए थे उनका जो रिजल्ट है दो ग्यारह दो हज़ार अठारह को सभी आरआरबी को ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी किया था। और उन्होंने इस तरह जारी किया था कि सभी ट्रांसपेरेंसी यानी कि कहीं भी कोई गड़बड़ी के मतलब कुछ नहीं बताया था, सब सामने था आपका रिजल्ट, आपका आप CBT 2 में क्वालिफाई हो यस या नो, आपके कितने मार्क्स हैं, आपके नॉर्मलाइज मार्क्स कितने हैं, आपके जो टोटल मार्क्स कितने बन रहे थे, वो सभी उन्होंने बता दिया था। और सभी को ये सभी कैंडिडेट के लिए मास्टर कॉपी जो था, मास्टर पेपर था, क्वेश्चन पेपर था, वो भी जारी किया गया था और उस, उसके साथ आंसर की भी जारी किया गया था। लेकिन फ्रेंड्स जो मास्टर पेपर था, मास्टर पेपर में आंसर भी की जो था बहुत गलत था। तो उसके बावजूद बहुत सारे लोगों ने आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के, ट्विटर पर जाकर के बहुत सारे लोगों ने वहाँ क्वेरी में पूछा जो हेल्प डेस्क में बताया, बताया गया था। तो उसके बाद आरआरबी ने ये सभी को कंसिडर करते हुए आगे जो बताते हैं, RRB have received certain representation, representation from the candidate raising issue on answer key and translation in a few question. Friends आगे करा, in the response RRB have decided to examine all the such issue afresh. देखो फ्रेंड्स जितने भी कैंडिडेट उन्होंने बताया हेल्प डेस्क में जाकर के कि जो मास्टर पेपर में आंसर की वो गलत है, उसके बाद आरआरबी ने इस इशू को कंसिडर किया और कंसिडर करने के बाद उन्होंने डिसाइड किया कि आपकी जो भी इशू थी वो फिर से उसे देखा जाएगा। फिर आगे आरआरबी ने कहता है कि after this review final key along with the revise score will be publish again, यानी कि जो फिर से इन्हें जो है पब्लिश करनी है रिजल्ट को, और जो भी गड़बड़ी हुई थी वो इस बार शायद ये ना हो, ठीक है। जो मास्टर पेपर में गलत हुआ था, जिनका 2-3 नंबर के लिए छूट गया था, ठीक है, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिनका भी 66 नंबर था और वो फेल हो गए थे और 7 नंबर वाले जो थे वो पास हो गए थे। तो फ्रेंड्स इस तरह की जो कंडीशन है शायद इस बार देखने को ना मिले, ठीक है फ्रेंड्स। और आगे मैं बताऊंगा कि आपकी जो CBT 2 की एग्जाम है वो कब होगी। The revised list of the shortlisted candidate will also publish on the website of RRB of, uh, of the information of all the candidate. देखो फ्रेंड्स ये ऐसा नहीं है कि कुछ ही लड़के के लिए ये रिजल्ट जारी किया जाएगा, जितने भी 37 लाख लड़के थे, 37 लाख लड़के का जो है आपका रिजल्ट है फिर से जारी करने जा रहा है आरआरबी, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है कि जो, जो भी बहुत सारे लड़के फेल हो गए थे उनके लिए बहुत अच्छा है। RRB have also received representation requesting postpone of second stage CBT on account of the clashing of date with the CBT uh, for CN zero दो दो हज़ार अठारह। आगे कह रहा है academic examination in the view of the above the second stage CBT schedule earlier from 12 December is postponed and उसके बाद क्या रहा फ्रेंड्स सेल now started 24 दिसंबर, यानी कि जो आपकी 12 दिसंबर के एग्जाम होने वाले थे, यानी 12 दिसंबर से 12 13 14 तारीख को जो CBT 2 के एग्जामिनेशन होने वाले थे फ्रेंड्स, वो उसे पोस्टपोन करके 24 दिसंबर को कर दिया गया है। 24 दिसंबर को इसलिए कर दिया गया कि आरआरबी ने फिर से रिजल्ट जारी करने की बात की है तो उसमें उनको कुछ टाइम लग सकता है, तो इन्होंने 12 दिन का जो है समय पूरा लिया है। फ्रेंड्स ये जो आपकी ऑफिशियल वेब डेट आई है बहुत ही अच्छी अपडेट है उन लोगों के लिए जो कि इस बार जो है बहुत अच्छे मेहनत किए थे और 65 नंबर ला करके भी फेल हो गए थे, और जो कि कुछ ऐसा भी नहीं किया था, 7 नंबर 8 नंबर ला करके वो लड़के जो पास हो गए थे उन लोगों की थोड़ा चिंता की बात है। तो वो प्लीज़ फ्रेंड्स देखो ये वीडियो को अपने सब उन सभी दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि मैंने कोशिश किया था दो तीन बार, दो तीन वीडियो भी ऐसी बनाई थी कि जो आरआरबी, एएलपी और Technician के एग्जाम में बहुत अच्छी धांधली हुई है, तो शायद इन बातों को उन तक पहुंच गई है। तो ये बस आप लोग का ही प्यार था कि ये बातों को आपने उन तक पहुंचाया। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद। और देख लो जैसे कि बारह ग्यारह दो हज़ार अठारह का अपडेट है, चेयरपर्सन रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक करने के बाद शेयर कीजिए, क्योंकि ये आपकी जीत है। आप लोगों ने अपना प्यार दिखाया इस वीडियो के, तो आज जाकर के फिर से रिजल्ट जारी करने के लिए आरआरबी तैयार हुई है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आरआरबी से रिलेटेड, Alp Technician से रिलेटेड कोई और अपडेट आए तो मैं आप सभी को सबसे पहले बता सकूं, इसलिए नीचे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबा लो। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में।